नमस्कार, स्टडी मटेरियल्स में आपका स्वागत है। तो आपका DAV public school, DAV public school से आपका अलग अलग विद्यालयों से आपका जो उड़ीसा जोन वन है उससे काफ़ी वैकेंसी जो है निकल करके आए हुए हैं। हम लोग डिटेल से जानेंगे यहाँ पे। इसके लिए आपको यहाँ पे इसका जो अनाउंसमेंट वाला जो आपका सेक्शन है, आपका देखिए नोटिस बोर्ड, इसमें जाना होगा और यहाँ पे देखिए इसमें क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपका एडवर्टाइजमेंट जो इसका निकल करके आया हुआ है वह आपका ओपन हो जाएगा। चलिए हम लोग देखते हैं क्या कुछ वैकेंसी निकल करके आया हुआ है और कब तक इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आप तक न्यू न्यू वैकेंसी के अपडेट्स जो है बिल्कुल फ्री में पहुंचते रहेगा। तो देखिए इसका जो नोटिफिकेशन है वह ओपन हो चुका है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए उड़ीसा के आपका जोन वन का, उड़ीसा का जोन वन का, इसमें जो जोन वन में जो भी विद्यालय आते हैं, जो भी डिस्ट्रिक्ट आते हैं, तो उसके लिए वैकेंसी यहाँ पे निकल करके आए हुए हैं। इसके लिए आपको फ़ी भी लगने वाला है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और आपको अप्लाई करने के लिए यहाँ पे इसका क्या है, ऑनलाइन मोड होगा आपका, यहाँ पे मेंशन है आपका, यहाँ पे देख सकते हैं। आपका बाईस चार दो हज़ार बाईस, बाईस चार दो हज़ार बाईस से बारह पाँच दो हज़ार बाईस तक आप पेमेंट इसके लिए आप कर सकते हैं, यहाँ पे मेंशन है। और ऑनलाइन भी आप कर सकते हैं। अगर एज का बात किया जाए तो आपका एज जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, एज के लिए यहाँ पे डिटेल से आपका दिया हुआ है। इसका लास्ट डेट सबमिशन का जो है, अप्लाई करने का जो डेट है वह यहाँ पे आपको मेंशन है। लास्ट डेट यहाँ पे देखिए बारह पाँच दो हज़ार बाईस है। अप्लाई कैसे करना है यहाँ पे देखिए बहुत सारे यहाँ पे जो वेबसाइट दिए गए हैं उस पर आप कंसल्ट कर सकते हैं। वैसे इसका मैं रीजनल ऑफिस का जो है लिंक उसको मैं मैं दे दूँगा। अब देखिए यहाँ पे जो कौन-कौन सा स्कूल और कौन-कौन सा डिस्ट्रिक्ट से निकल करके आपका पोस्ट आए हुए हैं। आपका पहला नंबर पे आपका जो है डिस्ट्रिक्ट आप देख सकते हैं अंगुल जो है, और यह जो डिस्ट्रिक्ट है इसमें काफ़ी विद्यालय है इसके अंतर्गत देख सकते हैं आप। DAV higher secondary school, NTPC, टी टी पी एस आपका थर्मल जो है वहाँ के लिए है। तो काफ़ी स्कूल है, आप देख सकते हैं। अगर आप योग्यता रखते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट वाइज आपका सब क्या है आपका दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। काफ़ी डिस्ट्रिक्ट से आपका पोस्ट जो है निकल करके आया हुआ है आपका। देखिए पुरी से भी आपका है, यहाँ पे देखिए मेंशन है आपका। तो इस तरह काफ़ी विद्यालय जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज डिस्ट्रिक्ट में, तो उससे जो वैकेंसी निकल करके आया हुआ है उसका नेम भी आपका मेंशन है। यहाँ पे भुवनेश्वर से भी निकल करके आपका आया हुआ है। अब यहाँ पे जो सब्जेक्ट वाइज जो पोस्ट निकल करके आया हुआ है आप देख सकते हैं कौन कौन सा सब्जेक्ट के लिए है। तो आपका इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, कंप्यूटर साइंस है, उसके बाद आपका अकाउंटेंसी है, आपका बिजनेस स्टडी है, इकोनॉमिक्स है, physical education, history, political science का है। और यह जो वैकेंसी है आपका पीजीटी के लिए है। इधर आपका टीजीटी के लिए जो पोस्ट निकल करके आया हुआ है English, Odia, Hindi, Sanskrit, mathematics, science, आपका पीसीएम और P C sorry C B Z, और उसके बाद सोशल साइंस का है, हिस्ट्री सिविक्स का, और सोशल साइंस का आपका ज्योग्राफी का भी है। वहीं पीआरटी का भी पोस्ट है यहाँ पे देखिए आपका English, Odia, Hindi, mathematics, general science आपका है, सोशल साइंस का है, कंप्यूटर साइंस है आपका। उसके साथ साथ आपका यहाँ पे फिजिकल एजुकेशन का भी पोस्ट निकल करके आया हुआ है। और साथ ही साथ आपका नॉन टीचिंग पोस्ट का भी वैकेंसी है यहाँ पर, आप देख सकते हैं। यूडीसी आपका लाइब्रेरियन वगैरह का, असिस्टेंट वगैरह का पोस्ट यहाँ पे निकल करके आया हुआ है। अब यहाँ अगर सैलरी का बात किया जाए तो सबका सैलरी जो क्या होने वाला है नहीं होगा, डिटेल से दिया गया है और उसके साथ साथ आपका क्वालिफिकेशन भी दिया गया है। यहाँ पे आपका जो पीजीटी का जो क्वालिफिकेशन होगा यहाँ पे देखिए आपका मेंशन है पीजीटी का क्या होने वाला है, सब्जेक्ट वाइज सभी चीज़ का क्या है मेंशन किया गया है। वहीं आपका ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर जो होता है हाई स्कूल के लिए जो है आप देख सकते हैं इसमें क्या आपका डिग्री लगने वाला है, ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और आपका बीएड का डिग्री भी होना चाहिए, और आपका सीटेट और आपका ओ टेट भी होना अनिवार्य है आपका। प्राइमरी टीचर का भी यहाँ पे जो आपका क्वालिफिकेशन होने वाला है यहाँ पे मेंशन है आपका, देख सकते हैं दिया हुआ है। उसके बाद अदर टीचर जो है इसका भी मेंशन किया गया है डिग्री, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अगर आप योग्यता रखते हैं तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं।
एंड कुछ जो ज़रूरी बातें हैं, अगर यह सब यहाँ पे डिटेल से दिए हुए हैं। नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए क्या क्वालिफिकेशन होगा, लाइब्रेरियन का, असिस्टेंट का, यूडीसी का, सबका डिटेल से यहाँ पे दिया हुआ है। अब देख सकते हैं यहाँ यूडीसी के लिए आपका ग्रेजुएट डिग्री इन कॉमर्स में होना चाहिए और इसके साथ साथ आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन एंड टेली वगैरह भी आपको आना चाहिए। लाइब्रेरियन का क्या होगा आपका देख सकते हैं यहाँ पे, तो सबका क्या है डिटेल से यहाँ पे दिया गया है। और इसके साथ साथ आपका सैलरी भी दिया गया है। यहाँ पे सिक्स पे सैलरी आपका लगेगा तो कितना आपका होगा यहाँ पे मेंशन है, और सेवन्थ पे होगा तो आपको देखिए यहाँ पे सैलरी जो है वह मेंशन किया गया है, कितना आपका सैलरी मिलने वाला है। अब देख सकते हैं और कुछ ज़रूरी बातें जो है यहाँ पे दिए हुए हैं। आपका जो सिलेबस क्या होगा आपका यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है। आपका पीजीटी में क्लास आपका eleven twelfth CBSE syllabus होगा और टीजीटी में क्लास आपका सिक्स टू टेन का होगा और पीआरटी में आपका थ्री टू फाइव का सिलेबस होगा। आपका यहाँ पे मेंशन है आपका क्या होगा सिलेबस। ओके, thank you. यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।